हरे कृष्णा एवरीवन। तो वीकेंड आ गया है और जैसा कि हम दोनों वर्किंग हैं तो हमें वीकडेज़ में टाइम नहीं मिलता। और मेरे मम्मी पापा आए हैं और उनके साथ कुछ गेस्ट भी आए हुए हैं। तो सारे बच्चों की डिमांड पे हम आज आ गए हैं बाल भवन ऑडिटोरियम। तो बाल भवन ऑडिटोरियम में काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं जो बच्चों के लिए हैं और आराम से यहाँ पे इतना कुछ है कि बड़े भी अच्छे से अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। हाफ़ डे तो बिल्कुल ईजीली निकल जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे एंट्री ले लिया है और और एक चीज़ कि मैंने आपको बाहर दिखाया कि काफ़ी लंबी लाइन लगी हुई थी तो वो टिकट के लिए थी। तो बच्चों के लिए एंट्री बिल्कुल भी फ्री है और बड़ों के लिए ट्वेंटी रुपीज़ है। तो कमिंग टू आपको the toy train which is the point of attraction of Bal Bhavan. Toy train के लिए और बोटिंग के लिए you have to buy ticket outside itself. तो उसके लिए बच्चों के लिए है टेन रुपीज़ टॉय ट्रेन में और बड़ों के लिए बीस रुपये। बोटिंग में भी बच्चों के लिए दस रुपये, बड़ों के लिए थर्टी रुपीज़। तो आप देख सकते हैं बच्चे ही नहीं बड़े भी काफ़ी एक्साइटेड हैं। और यहाँ पे शुरू हो गई है हमारी टॉय ट्रेन की जर्नी और सभी लोग, जितने लोग भी टॉय ट्रेन में हैं, सभी लोग वीडियोस ले रहे हैं, सेल्फीज ले रहे हैं। बहुत ही अच्छा एक्साइटिंग जर्नी है। तो ये जो बाल भवन में जो ये टॉय ट्रेन चलती है, ये आपको एक ओवरव्यू दे देता है क्योंकि ये साइड बाय साइड चलती है तो आपको हर एक कुछ देखने को मिल जाता है जो भी अवेलेबल है बाल भवन में। तो ये सारे कॉर्नर्स को ऑलमोस्ट टच करते हुए आपको लेके जाती है। तो ये 15 मिनट की राइड होती है जो कि काफ़ी एक्साइटिंग होती है। तो आपको यहाँ पे अंदर रेस्टोरेंट्स मिल जाएँगे, नंदिनी आपको पार्लर मिल जाएँगी जहाँ पे आपको चुटकू मुटकू स्नैकिंग आइटम मिल जाएँगे। तो आप आराम से बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं। उन्हें खिला पिला के मस्त रखिए और पूरा एंजॉय करिए। सभी लोग बिज़ी हैं, छोटे बच्चे बड़े बच्चे सभी एंजॉय कर रहे हैं, मैं भी एंजॉय कर रही हूँ। मैं प्रिपेयर नहीं थी, रैंडमली हम लोगों ने प्लान किया और हम आ गए। यहाँ पे आना मुझे वर्थ लगा। मुझे ये एक इंडिया का छोटा सा डिज्नीलैंड लग रहा था। इतने अच्छे से प्लान करके बनाया हुआ है, neat and clean, well maintain, बहुत ही एक्साइटिंग है और आपको सब कुछ देखने को मिलता है। आप देखिए, आपको लगेगा ही नहीं कि आप इंडिया में हैं। और इतने कम मतलब बजट फ्रेंडली बीस रुपए के राइड में आपको इतना कुछ देखने को मिल जा रहा है। अगर आप पैदल घूमेंगे तो पूरा दिन लग जाएगा और आप थक भी जाएँगे। तो इस बेटर है कि आप टॉय ट्रेन ले लें, तो आपको जो ये सीनिक व्यू मिलता है वो आप मिस ना करें। तो आपको सब कुछ देखने को यहाँ मिल रहा है। I think यही वो बोटिंग बोटिंग पॉइंट है जहाँ पे हम बाद में आने वाले हैं बोटिंग करने के लिए। और ये छोटा सा टनल तो सब कुछ मिल जा रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं ऊटी में हिल स्टेशन में टॉय ट्रेन की जर्नी कर रही हूँ। बहुत ही ग्रीनरी है, आपको सब कुछ देखने को मिल रहा है। और अगर आप बैंगलोर में हैं तो इसी वीकेंड प्लान करिए, आपके बच्चे definitely they will love it, even you will love it.
और अगर आप bangalore में नहीं हैं और कभी भी आप bangalore आते हैं तो आपको ये जगह विज़िट करनी ही चाहिए। और अगर आप वीकडेज़ में आते हैं तो वेल एंड गुड, क्योंकि वीकेंड में काफ़ी रश रहता है। और हम लोग जल्दी आए थे फिर भी काफ़ी लंबी क्यू हुई लगी हुई थी। और bangalore में जनरली लोग 10-11 के बजे मतलब सेकेंड हाफ पे ही प्लान करते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे लोग वर्किंग होते हैं, तो संडे और सैटरडे का ही टाइम मिलता है जो कि वो अपने हाउस होल्ड वर्क कर सकते हैं, हाउस होल्ड चाउस कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारी जो राइड है ये ऑलमोस्ट 10 मिनट हो चुकी है और अभी 5 मिनट की राइड बाकी है। तो यहाँ पे एंड में आपको दिख रहे हैं छोटे-मोटे पार्क है, वहाँ पे काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं, छोटे-छोटे हट्स बने हुए हैं। आप थक गए या आपको रेस्ट लेना है तो आराम से आप बैठ सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा व्यू लग रहा है और किसी मेट्रो सिटी के बीच में इतना अच्छा arrangement definitely I really appreciate, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो आपको भी डेफिनेटली आना ही चाहिए। I strongly recommend कि आप यहाँ पे आइए, बच्चों को, बड़ों को, आपके आपके घर पे कोई गेस्ट भी आए हैं आप उनको भी लेके आ सकते हैं। बहुत ही एक्साइटिंग, अ, ये जो जर्नी थी बहुत ही अच्छी थी। अब ये एंड होने वाली है और मैं थोड़ी सी सैड भी हूँ कि ये थोड़ा और 15-20 मिनट का चलता और एक राउंड लेके जाते तो बहुत मज़ा आ जाता। और ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़, और कुछ कुछ यहाँ पे एक्टिविटीज़ हैं जो आपको सेपरेटली पे करना पड़ेगा और आप वो राइड ले सकते हैं, वो एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। तो वो भी काफ़ी महँगा नहीं है। मैंने जहाँ भी देखा मतलब थर्टी फोर्टी रुपीज़ से ज़्यादा कुछ था ही नहीं। उसमें भी अडल्ट्स के लिए थर्टी फोर्टी और बच्चों को दस बीस रुपये में ही है। तो आप आराम से सारे राइड्स ले सकते हैं। अगर आप मतलब पर हेड आप अगर सोचे, अगर आपने सारी राइड्स ले भी ली तो वन फिफ्टी टू हंड्रेड के अंदर में सारे राइड्स आप कंप्लीट कर लेंगे। देखिए मैं आपको एक व्यू दे देती हूँ जिससे आपको थोड़ा आइडिया मिल जाएगा किस किस टाइप के राइड्स है। तो अब हम लोगों ने टॉय ट्रेन की राइड कंप्लीट कर ली। मेरे बच्चे ने के मेरे बच्चे के डिमांड पे हम लोगों ने टॉय ट्रेन के ड्राइवर के साथ पिक्स भी ले लिया, थोड़े वीडियोस भी बना लिए। अब हम आगे चले बोटिंग के लिए। हम लोगों ने सोचा बाकी के राइड्स हम बाद में देखेंगे। जैसे हमने अभी टिकट्स ख़रीद लिया है और अभी रश होता ही जा रहा है, भीड़ बढ़ती ही जा रही है, हम पहले बोटिंग कर लेते हैं। तो ये जब हम बोटिंग के रास्ते पे जा रहे हैं, आपको दिख रहा है कितना अच्छा व्यू है, पार्क्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, अलग-अलग एक्टिविटीज़ हैं, लोग बैठे हैं, बात कर रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं। और मुझे लगता है यहाँ कितनी भी भीड़ हो जाए, इतना यहाँ स्पेस तो है ही, ऐसा नहीं होगा कि आपको बैठने की जगह ना मिले, खाने का जगह ना मिले। तो ये जो रेस्टोरेंट है, यहाँ हम आए थे, अ, बोटिंग करने के बाद। तो यहाँ का खाना भी था वर्थ था, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं था, बहुत ही चीप था। एटी रुपीज़ में हमें नूडल्स मिल गया, एटी रुपीज़ में हमें बेबी कॉर्न मंचूरियन मिल गया था, वो पर प्लेट का प्राइस था और काफ़ी वर्थ है। आप बाहर भी जाएंगे तो आप अगर छोटे से रेस्टोरेंट में भी जाते हैं तो एक प्लेट चाउमीन या एक प्लेट अगर आप बेबी कॉर्न मंचूरियन लेते हैं तो one fifty, one eighty rupees plus हो जाता है। तो यहाँ से हम चले तो अभी आपको ये है, हम ऑन the way हैं। यहाँ से बोटिंग करने की जो जगह है काफ़ी सामने है, दो मिनट वॉक करने के बाद हम पहुँच जाते हैं। तो ये वही टनल है आप साइड में देख रहे हैं, जिससे हम टॉय ट्रेन में गए थे और हमें बीच में वो टनल मिला था। और ये देखिए, मेरा गेस एकदम सही था, यही वो बोटिंग पॉइंट है जो हमने टॉय ट्रेन से देखा था। तो अब हम चले बोटिंग करने, ये काफ़ी एक्साइटिंग होने वाला है, मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ, let's see. तो यहाँ हम पहुँच गए, मगर थोड़ी सी सैड भी हूँ क्योंकि यहाँ पे पैडल बोट्स नहीं हैं। यहाँ पे मतलब एक ही बोट पे वो लेके जाएंगे, हम खुद ऑपरेट नहीं कर सकते, मगर काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं। ये सारे स्टूडेंट हमारे साथ बैठे हुए हैं, ये लोग काफ़ी चिल्ला रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, बहुत मज़ा आ रहा था। मगर और एक प्रिकॉशन आपको लेने की ज़रूरत है, अगर आपका बच्चा छोटा है और स्विमिंग नहीं आता तो आप ये अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि ये लोग लाइफ जैकेट नहीं देते, तो that could be risky, क्योंकि पानी थोड़ा गहरा है तो ये थोड़ा रिस्की हो सकता है। मैंने अपने एक साल की बच्ची को भी मैं लेके आई थी, उसको मैंने अपने मम्मा के साथ छोड़ दिया और मैंने रिस्क लेके अपने फाइव इयर्स की बच्ची को मैं लेके आई, जो कि मेरा डिसीज़न बिल्कुल ही गलत था। अगर कुछ गलत हो जाता तो मैं अपने आप को कभी भी माफ़ नहीं कर पाती। ऐसा तो कुछ होता नहीं, फिर भी क्यों बच्चों को तकलीफ़ देना और क्यों रिस्क लेना, ऐसा रिस्क नहीं लेना जो मज़े को भी ख़राब कर दे। तो जब भी हम बच्चों के साथ आते हैं कहीं मज़े करने के लिए, डेफिनेटली हमें प्रिकॉशंस लेना चाहिए। We need to be extra careful. तो यहाँ पे एक एलईडी स्क्रीन लगा था, वहाँ डिफरेंट कार्टून कैरेक्टर्स थे, मेरे बच्चे थे वो डांस कर रहे थे, फाइट कर रहे थे स्क्रीन पे। मेरी बच्ची भी काफ़ी एंजॉय कर रही थी, चिल्ला रही थी। और ये हो गया हमारा जर्नी ख़त्म।